जोहां का सबसे बड़ा गुलाब बाग उध्यान इन दिनों बधाली का शकार है उध्यान के जूले तूटे पड़े हैं तो साथ ही गार्डन में लगी घास भी खराब हो रही है ऐसे में वहां जाने वाले बच्चों को निराश होना पड़ रहा है लेकिन जिम्यदार नगर निगम इस ओड़ कोई ध्यान नहीं दे रहा है सीधे रुक करेंगे हमारे सही होगी अविनाश जगनावत का इसी खबर पर जादा जानकारियों के साथ उधायपूर से जूट शुके हैं अविनाश गुलाब बाग एक जाना माना उध्यान है जहां पर बच्चों के खेलने के लिए जगा बनाई गई है वाक करने के लिए जगा बनाई गई है लेकिन आजकल बधाली का श्रकार है नगर निगम की लापरवाही सामने आ रही है क्या वज़ा है अजिए बिए लगातार नगर निगम के और से प्रयास किया जाता है कि गुलाबा कुद्ध्यान को अच्छा रखा जाया बच्चों के खेलने की जो जूले वगर आए उनको अच्छा रखा जाया लेकिन उसमें सफल नहीं हो पा रहा है और यही कारणे कि आप जो बच्चे आते हैं उनको निराशा होती है बच्ची हमारे साथ में पिटा आप यहां गुलाबा गाय केसा लगता है जूले टूटे वे होते हैं और फिर हम जब ढूलते तो फिर कभी-कभी तम घिरी जाते हैं तो अगर यह सही होगा तो हम अच्छे से खेल सकते हैं तो अच्छा नही आप बच्ची को लेका है किसा बच्ची को लेकाता हूं साब एक सारे क्यों में टूटे हैं सब गिंडने और लगनी चांस आजा रहते हैं और देखिए गुलाबाग में नगर निगम के माध्यम से हर साल करोड़ रुपे का बजट किया जाता है पैस लेकिन मैं आपको बता देता हूं कि एक रुपया भी यहां खरचने करते हैं आज आप पूरे गुलाबाग की स्थिति देख लिए पूरा गुलाबाग समझ लिए सड़ रहा है मेवाल का सबसे बड़ा यह गुलाबाग है लेकिन इस गुलाबाग पर किसी तरह का ध्यान नहीं दिया जाता एक लेकिन विकास के नाम पर जीरो है आप आप क्या चाहता हूं कि इतना चोट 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 पारक है वो इतना बड़िया मेंटन है जबकिनको आज बजट भी नहीं है गोदली होता है इससे लाग गुना अच्छे है और इतना बजट होने के बाद भी इस बिल्कि पूरे राजस्थान का देखा जाए तो एक सबसे बड़ा उद्यान है गुलाब बाग जो के सन 1857 में फटे सिंग जी ने बनवाए था इतना पुराना होने के बाद भी यह मतलब लगा है लेकिन बच्चों को हम हमेशा कहते हैं कि मुबाइल की दुनिया से बहार न